एक ओल्ड मैन और एक यंग लड़की ये दोनों बातरू में फ़र्च जाते हैं ओल्ड मैन एक जनरलीस था और इसके इंटर्विवे लड़की लेना चाहती थी पर उसके इंडेंशन कुछ अलगी थे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको मैंटरिद 1987 ये 2011 की एक फ्रेंच मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ ये काइंड ओफ हैंग आउट मूवी है तो इसके कन्वेसेशन को आप रिलाक्स करकर कुछ खाते हुए एंजॉय कर सकते हो तो बिना किसी दरीक हैं एक्स्मलेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मैं ग्रैटर को जिसका नाम है मिगेल इसे एक होटेल में वर्व्राइट करता देख सकते हैं ये न्यूस वैपर के लिए राइट करते हैं और ये बहुत ही फेमस राइटर है आज उसे मिलने के लिए लड़की आई जो हमारी और एक मेंन के राइटर है इसका नाम है एंजला एंजला आज मिलना का इंटर्व्यू लेना चाहती थी, वो भी अच्छे से राइट करना चाहती है एक अच्छी जनरलीस बनना चाहती है मिलन एंजला एंजला को कुछ ओडर वीगिरा करने के लिए गयता है उसने बहुत पहले एक आत्मे के बारे में आर्टिकल लिखा था उसके बारे में वो बात कर रहा था वो गहता है मैंने उसके बारे में आर्टिकल लिखा पर इसके बाद ही उसकी डेट हो गई थी तो हमने वो पब्लीश नहीं किया वो और उसका पब्लीश यह बहुत ही close थे एंजला पुछती है कि आफिस में सबसे तुम close थे मेगल गहता है एक जगा पर अगर तुम 25 एरस तक काम करो तो सिर्फ एक दूसरे को मारना ही बाकी रहता है मेगल है बहुत ही straight forward उसे जो चाहिए होता है इसके बारे में बोल देता है इस टाइप का गैरेक्टर है एंजला ने कोका कोला और्डर किया था इसकी एक सीब उसने उससे मांग लिए मेगल को डॉक्टर ने कोका कोला टवबय को इस तरही की चीज़े खाने के लिए मना किया है पर फिर भी हो मानता नहीं वो एकी टाइम पर स्मोकिंग भी करता है कोका कोला पीता है और टोपाय को भी खाता है उसे लगता है कि अगर इस तरीके से उसकी डेत हो जाए तो इसका ब्लेम ये सारी चीज़ों में इक्वली डिस्ट्रिब्यूट हो जाएगा एंजला ने अपने राइटिंग मिगेल को दिखाने के लिए लाई हुई थी जो मिगेल को इतनी जादा पसंद नहीं आती वो गहता है तुमारा आर्टिकल बहुत जादा लॉंग है अगर तुम्हें पब्लिश होना है तो ये ज़रा शॉर्ट होना चाहिए एंजला ने मिगेल की राइटिंग स्टाइल भी कॉपी की थी तो गहता है तुमारी राइटिंग स्टाइल जारा यूनिक होनी चाहिए तुम्हारे वर्ड्स लोगों को पिंच करने चाहिए तब ही आर्टिकल पर्फेक्ट बनता है व्राइट कैसे करना है? यह कोई भी सिखा नहीं सकता यह अंदर से आना चाहिए यही रीजन था एंजला ने अपने कॉलेज में जो विकेंड के लिए बाहर गया हुआ है तुम्हें कॉल करने से पहले मैंने चावी उससे ले ली थी इसके बाद मैंने मेरा लग ट्राइ किया मिगेल एंजला को अपने साथ वहाँ लेकर जाना चाहता था उससे कहता है इंटर्विव लेते बाद हमारे बीच कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं आना चाहिए यह वहाँ पर पहुचे मिगेल एंजला को टी वेकरा देता है यहाँ पर अलग-अलग पेंटिंग्स पड़ी हुई थी तो मिगेल कहता है पेंटिंग ये आर्ट फ़र्म मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप पेंटिंग करते हो उसके बाद भी कलर्स को स्मेल कर पाते हो फीजिकली इसे एंज्ट्रैक्र कर पाते हो पर राइटिंग का उस तरीके से कुछ भी नहीं है एंजला ने ग्लासेस लगाए थे तो उसने वो निकाल लिया उसके बाद उसे किस कर लेता है इसके बाद मिगेल ने का ये आज कल मुझे किसिंग में कोई भी इंट्रेस नहीं है जैसा एज वरता गया वैसे इंट्रेस चला जाता है उसने फिर उसे कपड़े निकालने के लिए गया उसका मानना था कि एंजला उसे कुछ सिखने वाली है तो उसके बदले में उसे भी कुछ मिलना चाहिए वो उसे क्लेरली बोल देता है कि मुझे जो चाहिए कि मैंने तुमें क्लेरली बता दिया है इसे जाए तो तुम और कुछ भी expect नहीं कर सकती इसका मतलब यह नहीं कि तुम talented नहीं हो पर physically में तुम से attracted हो आज कल में किसी भी लड़की को seduce नहीं कर पाता जब यंग था तब की बात अलग थी अगर आज एंजला के साथ उसका कुछ हुआ तो इसके बारे में वो लिखने वाला है एंजला को ज़रा uncomfortable लगा तो यहां से वो चली जाती है थोड़ी देर में mind change करकर फिर से वो वापस आगी उसने अपने कपड़े निकाले मेगल ने अपने friend की color लेकर उसके body पर वो draw करता है इनके बीच में अब तक physically कुछ भी नहीं हुआ इसके बाद एंजला shower लेने के लिए चली जाती है मेगल भी उसके पीछी बीच आया उसने door lock किया वो भी shower लेता है shower लेने के बाद एंजला ने कहा कि अब मुझे यहां से जाना है यह सब वो नहीं कर सकती मेगल कोई बात सुनकर बुरा लगा पर एंजला जब यहां से जा रही थी तो बातरूम का door ही open नहीं होता यह door खराब था पर मेगल का friend उसे बताना भूल गया था एंजला इसे खोलने का बहुत try करती है मेगल ने भी try किया पर दोनों से खुल नहीं पाता एंजला बातरूम की छोटी सी खिड़की से help मागने की कोशिश करती है पर मेगल ने उसे का कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो अगर हम दोना एक साथ पकड़े गए तो तमाश हो जाएगा वो एक famous writer है तो इस scandal भी बन सकता है मेगल ने का कि मेरा friend दो दीन तक वापस नहीं आएगा इतने time में उसकी wife पुलिस को call कर देगी एंजला कहती कि मेरे parents उससे पहली जारा जादा वरीड हो जाएंगे यह इन दोनों के लिए problem थे तो फिर से खिड़की से आवाज लगाने लग जाते है पर इने कोई भी सुन नहीं पा रहा था मेगल कहता है हमारी situation बहुत ही अजीब है एक तो comedy हो सकती है या फिर tragedy एंजला ने का कि अगर हम safely यहाँ से निकल गए तो एक comedy होगी अगर मेरे parents को यह पता जल क्या तो एक tragedy में convert हो जाएगी मेगल पुछता है कि तुमारे father क्या करते है एंजला ने का क्यों military में है उनका नाम उसने उसे बता है तो मेगल उन्हें जानता था एंजला की बड़ी sister को भी हो जानता है उन दोनों में 17 years का difference है मेगल कहता है कि जब वो acting class में थी तो हम दोनों friends हुआ करते थे वो actual में उसे like करता था पर उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ मिगल बहुत ही worried था कि उसके wife police को बुला लेगी उसे एक writer के story याद आए writer हमेशा अपनी wife पर cheat करता था एक दिन वो घर पर ही नहीं आया उसके wife को पता था क्यों किसी और लड़की के साथ है फिर भी उसने police को call कर दिया कहा कि terrorist लोगों ने मेरे husband को kidnap कर लिया है जब वो writer नेक्स दिन उठा तो अपने आपको उसने directly news पर रपाया यह सब बहुत ही funny बन गया था उसकी wife ने उसे एक lesson teach करने के लिए सब किया था मेगिल कहता है कि तुम्हारी dad और sister में कभी भी बनती नहीं थी वो अमेशा fight करते थे एंजला ने कहा कि वो अब भी करते है actually एंजला ने अपनी sister से ही मेगिल का number लिया था मेगिल कहता है एक बार मैंने उसे पताया था कि मैं उसे like करता हूँ और उसने मुझे reject कर दिया था अगर उसे पता चला कि हम दोने किस situation में है तो मैं wonder करता हूँ कि वो करेगी क्या आज कल एंजला की sister यह बड़ी actress बन चुकी है एंजला कहती है कि मेरी sister को लगता है कि तुम बहुती overrated writer हो मेगिल को यह सुनकर बुरा लगा पर उ कहता है एक overrated writer ही इसको अपना career बना सकता है एंजला बुछती है लोग क्या कहते है क्या तुम्हें इससे कुछ भी फरक पड़ता है मेगिल बुछता है क्या अब भी तुम मेरा interview ले रही हो मैं तुम्हें सब answers दूँगा पर यह interview किस तरीके से end होती है इस पर ही depend करेगा उसे touch करने वाला था पर एंजला उसे दूर जा कर वेटी एंजला कहती है तुम्हारे novice बहुत ही अजीब तरीके से थे पर फिर भी उन्हें बहुत सारे awards वगिरा मिले है मेगिल कहता है novel लिखते हो लोग बहुत ज़्यादा time लेते मैंने इसे professional ही लिखा था हर रोज में कुछ target रखकर इसे complete कर ही डालता था मेगिल एंजला से कहता है कि फिर से try कर कर देखो तुमारी आवाज सुनकर तुमें help करने के लिए कोई भी आदमी आ सकता है सुन्दर लड़की देखे नहीं और हर आदमी उसे help करना चाहता है आवाज देने के बाद भी उसे कोई भी सुन नहीं रहा था मेगिल फिर से एंजला के पास आ गया उसे कहती है मुझे सिर्फ यहां से जाना है उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहती आजला फिर से डोर को open करने की कोशिश करती है मेगिल कहता है कि जब अभी यंग होते हो तो लगता है कि इस life में कुछ point है वो अपनी life कुछ अलग तरीक से जी लेंगे पर बात में बदा चलता है कि life में बहुत सारी चीज़े pointless थी इसमें कोई भी meaning नहीं था हर एक की कोई ना कोई तो priority होती है मेगिल अएंजला से पुछता है कि आज Saturday अगर तुम घर पर होती तो क्या करती क्या अपने friends के साथ बाहर जाती एंजला को इस सब चीज़े पसंद नहीं है वो गहती है कि मैं books read करती मेगिल को जो books पसंद है यही एंजलाने भी पड़ी हुई है पर मेगिल गहता है हम दोनों के views इस पर बहुत ही अलग-अलग होंगे जैसे कि classical music और एक rock band में difference होता है मेगिल ने फिर यही toilet किया वो गहता है प्यार के बारे में लोगों ने बहुत सारी चीज़े लिखी है पर बाकी चीज़ों के बारे में कोई भी नहीं लिखता यह लोगों को जाधा resonate करती है अपने writing में इन चीज़ों का तुमें ध्यान रगना चाहिए मेगिल अफ frustrated हो रहा था वो गहता है हम दोनों ही आए हम दोनों में एक tension है अगर हम कुछ भी नहीं करते तो tension बढ़ता जाएगा सब कुछ हो जाने के बाद शायद हम एक दूसरे को desire नहीं करेंगे पर फिर भी attraction बहुत ही important है मेगेल भी अब जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना चाहता था उसे बुरा लगता है कि वो सोच कहा रहा था वो एक old man है कोई भी young लड़ की उसके साथ intimate नहीं हो सकती वो कहता है कि मेरी wife को मैं बहुत प्यार करता हो पर फिर भी कभी कभी आपको isolation की जरूरत होती है हम दोने यहाँ पर इस तरीके से एक साथ है अगर हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ पर फिर भी लोगों को लगेगा यह कुछ ना कुछ तो हुआ है यह उसे एक tragedy की तरह लगता है एंजला फिर उसके पास आगे वारे दोनों intimate हो जाते है इसके बाद एंजला को थोड़ी सी भूक लगी थी इस पर मेगिल कहता है मुवीज में मुझे लोगों को कुछ ना कुछ खाते देखना अच्छा लगता है उसने अभी अभी एक action movie देखी थी जो बहुत ही fast थी पर अचानक से उसमें एक आदमी का खाना खाते होए scene आ गया उसे लगता है कि उस scene में एक piece था एक reality थी वो बताता है यह writing भी इसी तरीके से होती है जिस तरीके से जो भी facts है हमें उस तरीके से बताने चाहिए जितना आप real लिखोगे उतना ही लोगों को अच्छा लगेगा एंजला अपनी writing से world change करना चाहती थी पर मिगेल कहता है वैसा कुछ भी नहीं होता तुम सिर्ट लोगों के लिए अच्छा लिखने का try कर सकती हो बाकि कुछ भी तुमारे हाथ में नहीं मिगेल की view से बहुत सारे negative होते है वो एंजला से हमेशा इस तरीके से बात कर रहा था कि उससे बहुत ही जादा छोटी है वो almost एंजला को डाट रहा है इस तरीके से उससे बात कर रहा था एंजला को इस पर गुसा आ गया वो गयती ही मुझे सब लोग इसी तरीके से ट्रीट करते है तुम सिर्फ बड़े हो तुम्हें experience है इसका मतलब यह नहीं कि तुम सही हो तुम्हें क्या लगता है यहाँ वर मेरा आना यह तुमने चूज किया था मैं भी तुम्हें चूज कर सकती हो शायद मुझे भी कुछना कुछ different चाहिए था इसलिए मैं यहाँ पर आई एंजला का गुसा शान्त होने के बाद मिगेल कहता है कि इसे को आवाज लगा कर देखो पर फिर भी कोई भी सुन नहीं पा रहा था एंजला कहती है कि जब मैं छूटी थी तो इस तरीके से pretend करती थी यह मैं एक celebrity हो मेरा interview चल रहा है और आईनी के सामने हमेशा ऐसी देखती रहती थी मिगेल कहता है लोग अपने आपको जैसे है इस तरीके से accept नहीं कर बाते इसलिए कुछ न कुछ ज़ादा powerhouse बनने की कोशिश करते है यह बात एंजला ने भी realize की थी और इसके बाद उसने mirror के सामने इस तरीके से pretend करना छोड़ दिया सबजेक को change करने के लिए मिगेल गहता है क्या तुम्हें movie देखनी है एंजला बुछ थी कि हम कैसे देख सकते है मिगेल ने फिर उसे story बताना start किया वो गहता है कि एक family थी mother, father और उनका एक बेटा था एक दिन अचानक से बेटे ने अपने बेट से उठना बन कर दिया पहले तो parents को लगा था कि शायद school नहीं जाना चाहता तो उसने psychology से उसकी बात करवा है पर फिर भी बेटा मानने नहीं वाला था psychologist ने parents से का कि इस तरीके से आप pretend कीजिए कि सब कुछ चीज़े बहुत ही normal है बहुत दिन बीटे गए पर फिर भी अपने बेट से उठा ही नहीं father और mother ने फिर डिसाइड किया कि हम इसे लेकर कई vacation पर जाएंगे या लग-लग places वर घुमे गुमते गुमते एक जगा पर मेला चल रहा था इस मेले में अपने बेटे को बेट बरी लेकर गए वहाँ पर एक लड़की से उसने बात कि वो लड़की भी उसके प्यार में बढ़ गए उनका बेटा फिर भी बेट से उठा ही नहीं उस लड़की को बहुत बुरा लगा और वो भी फिर बेड में रहने लगे ये बात देखकर सारे विलेजवालों को लगा कि शायद बीमारी कंटेजेस हो सकती है उनने यहाँ से बाहर निकाल दिया गया और भी थोड़े दिन बीथ गए एक रात आई जो बहुत ही ब्यूटिफूल थी मदर और फादर एक दुसरे की कंपणी एंजॉय कर रहे थे वो दोनों जंगल में गए और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए जब वो वापस आय तो उनका बेटा बेट से उठकर कही चला गया था उन दोनों ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की पर उन्हें कही भी नहीं मिला एंजला बोश्ती है क्या इस स्टोरी की इंडिंग साड है मुझे तुमें क्यों सुना रहे हो मेगल उसे बता था कि मदर ने अपने बेटे को ढूडने की बहुत कोशिश की थी उसे मिला नहीं पर इस बात से ओ खुश थी उसका बेटा इस तरीके से रह रहा था इस बात से ओ तंग आ चुकी थी उसे जो फिलिंग्स आ रही थी इस वज़े से उसे गिल्टी लग रहा था स्टोरी की तरह ही हमने आज जो भी किया ये गलत था हमें इसके बारे में गिल्टी तो लगेगा ही पर ये अब हो चुका है इसके बारे में जादा सोचना सही नहीं इसके बाद अगर हम फिर से कभी मिले तो तुम मुझे इग्नोर कर दोगी तुम्हें गिल्टी तो लगेगा पर यही करना सही होगा इसके बाद थोड़ी दिर में मिगेल को किसी का आवाज आया उस आदमी को बुला कर कहता है कि प्लीज मेरे फ्रेंड को कॉल करो मैं यहाँ पर फर्स चुका हूँ थोड़ी दिर में मिगेल का फ्रेंड भी वहाँ पर पहुँझ गया जिस तरीके से मिगेल ने कहा था कि तुम मुझे अनदेखा करकर यहाँ से चली चाओगी उसी तरीके से एंजला यहाँ से चली के जाने से पहले एंजला ने उसे का कि यह सिर्फ एक इंसिडेंट था इसी तरीके से मैं उसे ट्रीट करूँगी मुझे इसके बारे में कोई भी बुरा नहीं लगएगा यह सिर्फ उसके लिए एक experience था इसके साथ यह movie end हो जाती है अगर हम इस तरीके की hangout movies देखे तो इसमें सिर्फ character को और भी जादा जान देना उनके साथ conversation enjoy करना यही सिर्फ एक point होता है तो इसे टाइब की आज हमारी movie थी अगर आपको explanation अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और बेल notification icon दान में मन भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्यू के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया